Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
गैर परों पर उड़ सकते हैं हद से हद दीवारों तक, गैर परों पर उड़ सकते हैं हद से हद दीवारों तक, अंबर पर तो वही उड़ेगा जिसके अपने पर होंगे। Dhaakad Khabar के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। और इस शेर का अगर मफहूम और इस शेर का अगर मतलब आप समझना चाहते हैं तो मतलब ये है कि जो आपका मीडिया नहीं है तो वो आपकी खबर नहीं दिखा सकता, और अगर वो खबर भी आपकी दिखाएगा तो एक दायरे में दिखाएगा, एक दूरी तक दिखाएगा, एक सीमित दायरे के अंदर अपनी बात को रखेगा, आपकी बात को दिखाएगा। तो जब तक कि आपका अपना मीडिया नहीं होगा, छः करोड़ गुजराती हैं साहब, शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। आप दावा भरते हैं कि इतने करोड़ आप लोग हैं और आपका कोई चैनल नहीं है। समझ रहे होंगे मैं किस ओर इशारा कर रहा हूं। खैर, मैं किसी ऐसी पत्रकारिता नहीं करना चाहता जो धर्म आधारित हो, जातिवाद पर आधारित हो, लेकिन फिर भी कम से कम अगर आपके अपने न्यूज़ चैनल नहीं हैं तो फिर आपकी बात दिखाएगा कौन। आपकी बात से मतलब है कि उनकी बात जिनके साथ उत्पीड़न हो रहा है। तो बात आज फिर से करते हैं rajasthan की। rajasthan एक क्रूर हत्या के लिए ही इन दिनों चर्चा में नहीं है। आप ये मत सोचिए कि उस शंभू रेगर ने ही वहां पर एक निर्मम हत्या को अंजाम दिया है और वीडियो बना के वायरल किया है। वहां की पुलिस ने भी एक कारनामा अंजाम दिया है। alwar जिले की पुलिस ने एनकाउंटर के अंदर talim hussain 20 साल के लड़के को मार डाला है। जी, आरोप लग रहे हैं alwar police पर कि उसने एनकाउंटर के अंदर एक 20 साल के लड़के को गोतस्कर बता के मार डाला है। घटना वही 6 दिसंबर की है, लेकिन खूब सर्च किया, खूब देखा, कहीं कुछ नज़र नहीं आया मीडिया के अंदर। मेरे सीमित वसाइल हैं, मैं आपसे बता देता हूं, मेरे पास सीमित संसाधन हैं, जितने भी मेरे सोर्सेज हैं उतनी दूरी तक मैं जाके रिपोर्ट नहीं कर सकता, वरना मैं rajsmand भी जाता और मैं alwar भी जाके रिपोर्ट करता, पर उनमें हज़ारों रुपए का खर्चा है और मेरे पास अभी उतने संसाधन नहीं हैं। एक सीमित दायरे में रह के अभी मुझे अपना काम करना पड़ रहा है। आगे उस ऊपर वाले को जो भी मंजूर होगा, हम कहाँ तक चल पाते हैं और कहाँ तक रुक पाते हैं ये एक अलग मसला है। पर अगर मेरे पास संसाधन होते तो मैं ज़मीनी सतह पर जाकर ज़रूर रिपोर्ट करता और वहाँ के तमाम हालात से आपको अवगत कराता, उसके परिवार की स्थिति से आपको अवगत कराता, उसके, अ, जो मौके पे हुआ घटना, उसके साथ जो पाँच छः लोग थे उनसे बात करते हुए ज़रूर आपसे बात करता, आपके सामने तमाम तथ्य रखता। लेकिन विवशताएँ हैं, मजबूरी हैं। वो कहते हैं ना कि मोर जब नाचता है और अपने पैरों की तरफ देखता है तो रोने लगता है। तो मजबूरी है, इस पत्रकारिता में आए ज़रूर हैं, लेकिन पत्रकारिता जो है बड़े करोड़पति और बड़े मालदार और कारपोरेट लोगों का एक धंधा बन गया है आज के टाइम में। मैं धंधा वर्ड ही यूज़ कर रहा हूँ और उसमें हम लोग अभी कोशिश कर रहे हैं शुरुआत करने की, चलने की। खैर, बात अपनी आते हैं तो talim की, talim hussain का एनकाउंटर किया है पुलिस ने और वहाँ के एसपी alwar का आरोप है राहुल प्रकाश का, ये कहना है कि ये लोग गौ तस्करी करके भाग रहे थे, इनको रोकने की कोशिश की गई, ये नहीं रुके तो पुलिस ने फायरिंग कर दी। टेंपो के अंदर, गाड़ी के अंदर, ट्रक के अंदर बैठे हुए इस लड़के को गोली लगी और इसकी मौके पर मौत हो गई। उसके बाद तीन दिनों तक इस लड़के के पोस्ट शव की पोस्टमार्टम नहीं कराया गया। वहाँ पर एक हंगामा भी हुआ, लेकिन तमाम मीडिया इससे नदारद है क्योंकि मीडिया को आजकल गुजरात के अलावा देश में कुछ दिख नहीं रहा है। वो ज़रूर दिखा रहा है कि पाकिस्तान चाहता है अहमद पटेल मुख्यमंत्री बन जाए, manmohan singh पाकिस्तान से मिल गए हैं, गद्दारों से मिल गए हैं पूर्व प्रधानमंत्री। गरिमा नहीं रही है, कोई सीमा नहीं रही है, कहाँ तक क्या बात करेंगे और किस शख्सियत के बारे में बात करेंगे। वो manmohan singh जी ने पूरी दुनिया पढ़ती है और आप उन पे सवाल खड़े कर दे रहे हैं। तुम उस खामोश तबीयत पे तंज मत करना, नवाज देवबंदी का शेर है। तुम उस खामोश तबीयत पे तंज मत करना, वो सोचता है बहुत और बोलता कम है। तो manmohan singh साहब के साथ सा, के लिए मैं यही शेर कह सकता हूँ कि वो सोचते बहुत हैं और बोलते बहुत कम हैं। ज़्यादा बोलने वाला ज़्यादा होशियार हो, ये अलामत नहीं हो सकती। बात फिर अपनी talim hussain की करते हैं। talim hussain जो है नूह के सालाहेड़ी गांव का रहने वाला था, ये भी मेवात ज़िले का है। बुधवार की शाम 6 दिसंबर की रात की ये घटना है। अभी तक मीडिया से ये खबर पूरी तरह से नदारद है। जो मेन स्ट्रीम मीडिया में एक डिबेट होना चाहिए कि उसी 6 दिसंबर को rajsmand rajasthan के ज़िले में एक निर्मम हत्या को अंजाम दिया गया, विभत्स हत्याकांड को अंजाम दिया गया और उसी शाम उसी रात alwar के अंदर हत्या हुई। पर साहब लगता है rajasthan का जो ये alwar ज़िला है ये बहुत लोगों का खून लेकर रहेगा और इसके अंदर खून पीने की ज़्यादा आदत पड़ गई है। आप सोच रहे होंगे मैं ऐसे कठोर और सख्त अल्फाज क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन जिस तरीके की घटनाएं alwar से लगातार सामने आ रही हैं और आती ही जा रही हैं और पुलिस उसमें जो मरता है उसी पे मुकदमा दर्ज कर देती है, उसी के साथ वालों पे मुकदमा दर्ज कर देती है। ये talim वाला मामला कोई पुराना ज़्यादा कोई नया नहीं है। इससे पहले के मामले में अगर आप देखेंगे, उमर खान का 10 नवंबर को हत्या हुई, वो भी गाय लेके आ रहा था, वो भी मेवात का रहने वाला है। वो गोली लगी हालत में उसकी डेड बॉडी मिली, हालांकि कहा गया उसी के साथियों ने मार दिया उसको, लेकिन वो संदिग्ध मौत है। हो सकता है आजकल पुलिस का एक ट्रेंड ये भी चल गया है कि एनकाउंटर में मारेंगे तो जांच होगी, मानवाधिकार जांच करेगा, मुकदमा भी दर्ज हो सकता है। किसी को मारना है गोली मार के कहीं डाल दो, सुबह को कह दो कि लावारिस हालत में डेड बॉडी पड़ी मिल गई। ये भी एक ट्रेंड चल गया है, क्योंकि अब ट्रेंड तो सब आ ही रहे हैं मार्केट में। तो talim वाला मामला अभी लेटेस्ट मामला है, ताज़ा मामला है जिस पर मीडिया खामोश है। उससे पहले उमर खान का मामला 10 नवंबर को सामने आ चुका है। उससे पहले एक नवंबर, एक अप्रैल को पहलू खान की हत्या कर दी गई थी। वो भी यहीं मेवात के रहने वाले थे, उनके साथ उनका भतीजा था। पहलू खान की तो इतनी निर्मम हत्या की गई कि उनकी 12 पसलियां तोड़ दी गई।
पोस्टमार्टम रिपोर्ट देख लीजिए उनकी, बारह पसलियां उनकी टूटी गई थी। तो ये alwar ज़िला खूनी ज़िला बन चुका है एक अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों के लिए। वहाँ से अगर वो आते हैं गौ पालकों के लिए, अगर यूँ कहा जाए, मेवात नूह वो इलाका है जहाँ पे लोग सैकड़ों सैकड़ों गायें पालते हैं। हमारे पास संसाधन वसाइल हो तो हम वहाँ पहुँचें और आपको ज़मीनी सतह पर खड़े होकर वो रिपोर्ट दिखाएं। दुआ कीजिएगा खुदा हमें उस काबिल करे और हम पहुँच के आपको वो सब भी दिखा सकें। लेकिन फ़िलहाल अभी ये मामले हुए हैं। एक talim का, उससे पिछले महीने दस नवंबर को चले जाइए उमर का, और एक अप्रैल को चले जाइए पहलू खान का। ये कोई मामले नए नहीं हैं, थम नहीं रहे हैं। बीच में जो कुछ छिटपुट की घटनाएं हुई हैं उनका मैं यहाँ जिक्र नहीं कर रहा हूँ, मैं उन्हीं घटनाओं का जिक्र कर रहा हूँ जिनकी हत्या हुई है। तो साहब पिछले सात महीने के अंदर तीन लोगों की हत्या हो चुकी है और पिछले एक महीने के अंदर दो लोगों की हत्याएं हो चुकी हैं। एक को पुलिस एनकाउंटर में मार चुकी है और कह रही है कि वो भाग रहा था। भाग रहा था तो आपको मारने का अधिकार किसने दे दिया? आप उसको पकड़ते, गिरफ्तार करते। और अगर आप इतने ही दिलेर थे, एक को मार दिया तो पाँच छः कैसे भाग गए, उनको भी पकड़ा होता, वो कैसे चले गए वहाँ से? तो ये सब हो रहा है और इस पर खामोशी बनी हुई है। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा भी है, एक बात उनकी सही लगती भी है कि प्रधानमंत्री modi आशा भोसले के बेटे के जन्मदिन पे तो बधाई दे देते हैं, लेकिन जब किसी का मर्डर ऐसा हो जाता है, gau hatya के नाम पर कहीं हत्या कर दी जाती है एक इंसान की, उस पर वो खामोश बने रहते हैं। और चुनाव का माहौल चल रहा है, अब वो कहें भी तो क्यों? अगर मान लीजिए वो सत्ता की मजम्मत करें, अगर वो अफरोज़ अफराजुल इस्लाम की हत्या की मजम्मत करें, तो कहीं उनका वोट बैंक ना खिसक जाए, जिसे वो ध्रुवीकरण कर अपनी तरफ खींचने की, बनाए हुए रखने की कोशिश कर रहे हैं। और उस सीरीज़ के अंदर, उस कड़ी के अंदर वो पाकिस्तान को भी अपने साथ ले आए हैं कि साहब मेरी ज़मीन खिसक रही है, पाकिस्तान मेरी ज़मीन बचा लो, क्योंकि हमें राजनीति करने के लिए पाकिस्तान को ज़िंदा हमेशा रखना है एक आतंकवाद के तौर पे। खैर, मैं कुछ आंकड़े आपके सामने रखता हूं जो फ़िलहाल इस साल जारी हुए हैं। कुछ डाटा पे नज़र डाल देते हैं जो गोरक्षकों द्वारा अंजाम दिया गया, कथित गोरक्षकों द्वारा गोरक्षा के नाम पर अंजाम दिया गया है, हत्याएं की गई हैं, उस पर नज़र डाल देते हैं। तो दो हज़ार चौदह में जब से एक सरकार आई है तो गोरक्षक कथित गोरक्षा के नाम पर वारदातों को लगातार अंजाम देते आ रहे हैं। मॉब लिंचिंग की, भीड़ तंत्र की वारदातें रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। कहीं भी गाय के नाम पर किसी का भी कत्ल किया जा रहा है। हम कुछ डाटा पे नज़र डालते हैं। डाटा वेबसाइट इंडिया स्पेंड की रिपोर्ट कहती है कि दो हज़ार चौदह में गो तस्करी के नाम पर सात मामले दर्ज हुए हत्या के। छोट भैया के घटना छोड़ दीजिए, जो छुटमुट की घटनाएं होती हैं उनको छोड़ दीजिए। दो हज़ार पंद्रह में बारह हुए, दो हज़ार सोलह में बढ़कर दुगने हो गए साहब चौबीस, और दो हज़ार सत्रह में अभी तक सैंतीस मामले ऐसे प्रकाश में आ चुके हैं।
तो आप क्या करना चाहते हैं? आप क्या कानून व्यवस्था देना चाहते हैं? और तमाम की तमाम घटनाएं, एक चीज़ और ध्यान दीजिए, rajsthan में हुई हैं, झारखंड में हुई हैं, कहाँ पर हो रही हैं? जहाँ पे भारतीय जनता पार्टी का शासन है। तो इन तथ्यों पर गौर कीजिए और ध्यान दीजिए। और हमारा काम था तथ्यों के आधार पे आपके सामने बातें रखना, हमने रखा, मुमकिन हुआ अगर हम उस काबिल हुए तो हम ज़मीनी सतह पर भी जाकर आपको ये रिपोर्ट दिखाएंगे। अगर आपको हमारी खबरें अच्छी लगती हैं तो हमारी खबरों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारी खबरों को लाइक कीजिए और कमेंट के रूप में अपनी राय ज़रूर दीजिए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और सब्सक्राइब के बगल में जो घंटा है बटन, उसको दबाना बिल्कुल ना भूलें। फिलहाल अभी मुझे दे इजाज़त, फिर एक सुलगते हुए मुद्दे के साथ मैं आपके सामने हाजिर होऊंगा। बहुत शुक्रिया।